क्या कह रहा है, construct a triangle of side 4 centimetre, 5 centimetre and 6 centimetre and then a triangle similar to it whose side are two by three of the corresponding side of the first triangle. सबसे पहले हमें एक ट्राइंगल बनाना है जिसका साइड दिया हुआ है 4, 5 और 6 सेंटीमीटर। जब किसी ट्राइंगल का तीनों साइड अगर आपको मालूम है तो हमें क्या करना चाहिए, कोई भी एक साइड आप पहले खींच सकते हैं, इसमें कोई क्राइटेरिया नहीं है। जब तीनों साइड आपको मालूम हो तो कोई क्राइटेरिया नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग 0 से 6 ले लेते हैं। 6 सेंटीमीटर वाला हम लोग साइड ले लिए, पहले कोई भी ले सकते थे आप। अब 4 और 5 है तो एक को आप अर्क ले लीजिए 4 सेंटीमीटर का, 0 से 4, ठीक है। आप इधर से या इधर से, दोनों में से जिधर से चाहे आप ले सकते हैं। 4 सेंटीमीटर का एक अर्क ले लेंगे और दूसरा कितना है 5 सेंटीमीटर का, तो 5 सेंटीमीटर का 0 से 5 जब भी नापेंगे तो 0 से 5, तो 0 से 5 दूसरी तरफ से आप काट लीजिए। तो ये जो पॉइंट आया, ये पॉइंट से आप दोनों इंड पॉइंट को मिला देंगे, ठीक है, तो हमारा ट्रायंगल बन जाएगा। फर्स्ट ट्रायंगल बन गया, A B C first triangle बन गया है। ये कितना लिए थे, ये लिए थे 4 सेंटीमीटर का और ये वाला 5 सेंटीमीटर का। अब हमें क्या करना है, एक, एक बी पर से एक लाइन खींच लेना है, बी पर से एक लाइन खींच लेना है। इसको खींचने के लिए कोई शर्त नहीं है, कोई क्राइटेरिया नहीं है, आप जितना चाहें डिग्री का लेकर खींच सकते हैं। अब क्या करना है, ये two by three times next triangle जो बनाएंगे वो दो बट्टा तीन गुना होगा, तो दो बाई तीन टाइम्स होगा किसका, फर्स्ट ट्राइंगल का। तो ठीक है, इस दोनों में जो बड़ा होगा, ठीक है, उतनी बार आप इस लाइन को काटेंगे। तो 3 बड़ा है, ठीक है, तो 3 बार इस लाइन को आप काटिए, 1 2 3। यहाँ बी है इसीलिए B one B two B three, ठीक है। अब इन दोनों में जो नीचे है, ठीक है, नीचे वाले से सी को मिलाएंगे, तो 3 है तो मीन्स बी थ्री से मिलाएंगे। अब जितना बड़ा एंगल बी थ्री बना है उतना ही बड़ा एंगल बी टू बना देंगे हम लोग। तो इससे क्या कर लेंगे, इस अर्क को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे ताकि ये इस पर ओवरलैप ना करे। एक अर्क ले लिए बी थ्री पर, वही सेम अर्क ले लेंगे बी टू पर, सेम अर्क ले लेंगे बी टू पे। अब इस अर्क की लंबाई को नापिए, अगर हमें इसे बड़ा या छोटा करने की ज़रूरत है तो करेंगे।
जितना बड़ा ये अर्क है उतना ही बड़ा सेम अर्क इस पर से भी नापने के बाद काट लेंगे। फिर बी टू वाले पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाकर एक लाइन खींच लेंगे। अब ये बी सी को जिस बिंदु पर ये काटता होगा वो आपका हो गया सी कंप्लीमेंट। अब जितना बड़ा एंगल सी है उतना ही बड़ा एंगल सी कंप्लीमेंट बनाएंगे। तरीका वही होगा जो नीचे की है, एक अर्क ले लेंगे सी पर, उतना ही बड़ा अर्क ले लेंगे सी कंप्लीमेंट पर से। फिर अब इस, अब इस अर्क को नापिए, छोटा करने की ज़रूरत है तो छोटा करेंगे, ठीक है। जितना बड़ा ये है उतना ही बड़ा इस अर्क को भी हम लोग बना लेंगे। ले लिए। अब क्या करेंगे, सी कंप्लीमेंट वाले पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाकर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब ए बी को जिस बिंदु पर ये काट रहा है, जिस पॉइंट पे काट रहा है, ये हो गया आपका ए कंप्लीमेंट और हमारा रिक्वायर्ड ट्रायंगल बन गया A complement B complement C, ठीक है।